हे गाइस आज की वीडियो में हम कवर करेंगे द टाइगर poem है ये एक और इसे लिखा है William Blake ने। तो जो है वो एक बहुत ही रिमार्केबल पोएट है और इन्होंने अपनी पोइट्रीज को कुछ कुछ ग्रुप्स में पब्लिश करवाया था, जिनमें से एक है सॉन्ग ऑफ इनोसेंस और सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस। इनमें बहुत सारी पोएम्स हैं, बहुत सारे पोएम्स का कलेक्शन है ये। जो टाइगर poem है ये पब्लिश हुई थी सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस के अंदर इंक्लूड करके पब्लिश किया गया था इसे। तो ब्लेक ने इस poem को अपनी इस कलेक्शन में पब्लिश करवाया था, जो कि पब्लिश हुई थी 1794 में। ये poem अपनी एनिग्मेटिक क्वेश्चनिंग के लिए फेमस है। एनिग्मेटिक क्वेश्चनिंग मतलब कि जो पहेलीदार क्वेश्चन पूछे गए हैं इसमें, ये बहुत ही फेमस है। उसके लिए बहुत सारे लोगों ने इसे समझने की कोशिश की थी कि जो गॉड है उन्होंने भगवान, जो भगवान है उन्होंने ह्यूमन के अंदर गुड चीज़ें तो डाली हैं, लेकिन एविल चीज़ें क्यों डाली हैं, भगवान ने एविल बनाया ही क्यों है। इस क्वेश्चन को समझने के लोगों ने बहुत कोशिश करी थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, कोई इसे समझ नहीं पाया है। और इट्स ऑल्सो अबाउट मैच्योरिटी कि कैसे एक बच्चा वर्ल्ड को पहले जब देखता है तो उसे वो ब्लैक और वाइट देखता है, लेकिन जब उसे मैच्योरिटी मिल जाती है, जब वो मैच्योर हो जाता है, तब वो वर्ल्ड को देखने लग जाता है, उसे समझने लग जाता है, उसकी कॉम्प्लेक्सिटी को समझने लग जाता है। और यहाँ पर जो पोइट है वो क्रिएचर को समझना चाहते हैं जिसने लोगों को बनाया है, जो क्रिएटर है उनका, उनको समझना चाहते हैं कि जितने भी क्रिएचर हैं, जैसे कि लैम्ब है, टाइगर है, ह्यूमन है, इन सबको बनाने वाला जो है, जो गॉड है, जो क्रिएटर है, उनको समझना चाहता है पोएट इस poem में। तो स्टार्ट करते हैं लाइन टू लाइन से। तो ये पोएट्री स्टार्ट होती है, ये सिक्स पैराग्राफ्स में है और फोर लाइन ईच है, ट्वेंटी फोर टोटल लाइन्स हैं और थर्टीन रिटोरिकल क्वेश्चन है। फर्स्ट लाइन है tiger tiger burning bright in the forests of the night. मतलब जो यहाँ पे स्पीकर है फर्स्ट स्टैंजा में मेन थीमेटिक क्वेश्चन दिखाता है कि जो टाइगर है उसे किसने बनाया है, कैसे बनाया है और आखिर वो बनाया ही क्यों गया है, उसे बनाने की ज़रूरत ही क्या थी। तो जो स्पीकर है वो डायरेक्टली टाइगर को एड्रेस करता है और उसे बोलता है कि जो तुम्हारा ये ब्राइट कलर है, जो ब्राइट इसके जो फर होते हैं टाइगर के, वो जो है उनको देखकर वो सोचता है और उसे बोलता है कि ऐसा लगता है जैसे रात के टाइम में फॉरेस्ट में कहीं आग लग गई हो, उसका कलर इतना ज़्यादा ब्राइट है। बर्निंग ब्राइट मतलब कि उसका कलर इतना ब्राइट है जैसे कि किसी रात के समय में किसी फॉरेस्ट में आग लग गई हो। अब थर्ड और फोर्थ लाइन में वो बोलता है what immortal hand or eye could frame thou fearful symmetry. अब वो बोलता है कि स्पीकर पूछता है उससे, बोल नहीं रहा यहाँ पर, उसे पूछ रहा है, क्वेश्चन कर रहा है कि किस इमॉर्टल हैंड ने उसे बनाया है। इमॉर्टल होता है जो गॉड्स होते हैं, जो मरते नहीं हैं। तो आखिर कौन से वो इमॉर्टल हैंड्स हैं जिसने इस फियरफुल, इतनी डरावनी चीज़ को इतना सुंदर बनाया है।
और वो हैरान है कि गॉड ने इतना टेरिबल चीज़, इतना टेरिबल जो उसका प्रोपोर्शन है उसे कैसे बनाया है, इतने पैशन से बनाया होगा उसे। यहाँ पर टेरिबल प्रोपोर्शन मतलब कि जो टाइगर्स के टाइगर के ऊपर धारियाँ होती हैं ब्लैक कलर की, यहाँ पर उसकी बात की गई है कि जो गॉड है उन्होंने उसे इतनी खूबसूरती से बनाया है कि ऐसा लगता है कि इतनी टेरिबल चीज़ बनाने के लिए उन्होंने इसमें अपना पूरा पैशन लगा दिया। अब नेक्स्ट स्टैंजा स्टार्ट होता है मतलब कि फिफ्थ और सिक्स्थ लाइन, क्योंकि ये एक राइमिंग कपलेट की तरह वर्क करता है तो दो दो लाइंस का मतलब आपस में कनेक्टेड है। तो फिफ्थ और सिक्स्थ लाइन में वो बोलता है, in what distance deeps or skies burn the fire of thine eyes. Deeps मतलब कि जो यहाँ पर ओशियन की बात करी गई है, तो वो जो पोएट है वो पूछता है टाइगर से कि किस स्काई से या फिर किस ओशियन से, महासागर से ये से ये चमकदार, ये चमकीली लाइट लाई गई थी और उसके बाद उसे टाइगर की आंखों में डाल दिया गया। ये ना burn the fire of thine eyes, ये जितनी भी चीज़ें, इतनी चमकदार चीज़ें लाई गई और उसके बाद तुम्हारी आंखों में इसे डाल दिया गया। सेवेंथ और एट्थ लाइन है, on what wing dare he aspire, what the hand dare seize the fire. वो बोलता है, जो स्पीकर है वो बोलता है कि ज़रूर तुम्हारे जो क्रिएटर है जिसने तुम्हें बनाया है उसके पास पंख रहे होंगे, विंग्स मतलब पंख रहे होंगे उसके पास, और उसके हाथ इतने ज़्यादा डेयरिंग रहे होंगे कि उन्होंने एक फियरफुल टाइगर को बना दिया, वो कितना डेयरिंग होगा। थर्ड स्टैंजा स्टार्ट होता है, and what shoulder and what art could twist the sinews of your heart. अब वो बोलता है आगे, जो पोइट है वो बोलता है, वो पूछता है कि जो इमेजिन कर रहा है कि उस एफर्ट को, जो पोइट है यहाँ पर इमेजिन कर रहा है उस एफर्ट को, उस स्किल को जो टाइगर को बनाने में गॉड ने किया होगा, जो गॉड का एफर्ट रहा होगा उसे। और जो पोइट है वो हैरान है कि कौन इतना स्ट्रांग है जिसने टाइगर को बनाया है, टाइगर की जो मस्कुलर बॉडी है उसको बनाया है। और जब उसका हार्ट बनकर तैयार हो गया, नेक्स्ट लाइन है, and when the heart began to beat, what dread hand and what dread feet. कि जब उसने, उस क्रिएटर ने उसको बनाया था, उसके दिल को बनाया था, और सडनली जब वो उसका दिल अलाइव हो गया, ज़ोरों से टेरिबल तरीके से धड़कने लगा, तो क्या वो जो हाथ थे और वो जो उनके पैर थे जिसने तुम्हें बनाया, क्या वो कांपे नहीं, क्या उन्हें डर नहीं लगा? यहाँ पर गॉड की बात हो रही है कि जो गॉड है उन्होंने बनाया है, तो इतना टेरिबल चीज़ बनाने के बाद जब वो अलाइव हुआ, वो उन्होंने उसमें जान डाली, तो क्या उन्हें डर नहीं लगा उसे देखकर? फोर्थ स्टैंजा है, तो फोर्थ स्टैंजा में जो स्पीकर है वो टूल्स के बारे में सोचता है कि कौन से टूल उसने यूज़ किए होंगे ऐसी चीज़ को बनाने के लिए। What the hammer, what the chain, in what furnace was your brain, कि वो कौन सा हैमर रहा होगा, वो कैसी चेन रही होगी, और तुम्हें बनाने के लिए जो फर्नेस, जैसे कि जो लुहार होते हैं जो वर्क करते हैं, तो उनका जो एरिया होता है या फिर जो उनके टूल्स होते हैं, जो बर्तन होते हैं, वो कितने बड़े होते हैं। तो यहाँ पे ही सोचता है जो पोएट है कि इसको बनाने के लिए, तुम्हें बनाने के लिए तो एक बहुत ही विशाल चीज़ की ज़रूरत पड़ी होगी।
और वो कैसे हैमर उसने यूज़ किया होगा, वो कौन सा हैमर यूज़ किया होगा तुम्हें बनाने के लिए। आगे बोलता है what the anvil what dread grasp dare its deadly terror clasp. यहाँ पर बात हुई है कि जो जो फर्नेस यूज़ किया गया था, जो बर्तन यूज़ किया गया था वो, और आखिर वो कौन है जो इतना डेयरिंग है जिसने इस टाइगर को बनाया है, टेरर्स के बाद भी इतना डेयर उसने किया है। फिफ्थ स्टैंजा स्टार्ट होता है when the stars threw their threw down their spear and watered heaven with their tears. अब यहाँ पर जो पोइट है वो बोलता है कि जब वो बनकर तैयार हुआ था, जो टाइगर है उसमें जान डाली गई थी, तो जो स्टार्स थे आसमान में और जो गॉड के सन हैं, जो कि चिल्ड्रन हैं उसके, उन्होंने जब उसे देखा तो उन्होंने अपने हथियार डाल दिए। स्पेयर मतलब वेपन उनके, उन्होंने अपने हथियार डाल दिए, मतलब कि उन्हें इतना डर लगा उसे देख के, उन्हें पिटी एंड फियर के लिए उन्होंने रोना शुरू कर दिया। और उन्होंने जो रोया उसके लिए जो उनके आगे वो हेवन में चले गए और यहाँ पर वो पिटी के लिए प्रे कर रहे हैं क्योंकि उन्हें उससे डर लग रहा है क्योंकि वो इतना ज़्यादा टेरिबल है। 19 एंड 20 लाइन में वो बोलते हैं did he smile his work to see, did he who made the lamb make you. अब जो पोएट है वो यहाँ पे बोलता है did he smile his work to see, क्या जो गॉड है, जो उसका क्रिएटर है, उन्होंने जब ये सब देखा कि जो स्टार्स हैं वो भी रो गए हैं और इतनी टेरिबल चीज़ उन्होंने बनाई है, तो क्या उन्होंने उस चीज़ को देखकर स्माइल किया था, क्या वो खुश हुए थे उसे देखकर? और लास्ट लाइन में वो पूछता है कि did he who made the lamb, कि क्या ये वही है जिसने लैम्प को बनाया है और मेक you जिसने तुम्हें बनाया है, क्या तुम्हें बनाने वाला और जो लैम्प को बनाने वाला दोनों एक ही हैं? यहाँ पर इसकी ट्वेंटी लाइन्स ख़त्म होती है और सिक्स्थ पैरा फर्स्ट पैरे का रिपीटेड रिपीट करता है उसी को। तो इसमें मेनली बात हुई है कि जो ह्यूमन के अंदर जो एविल होता है, एक तो गुडनेस होती है, एक एविल होता है ह्यूमन के अंदर ही, और दोनों ही चीज़ों को गॉड ने बनाया है। यहाँ पर बात हुई है लैम्प की, लैम्प रिप्रेजेंट करता है इनोसेंस को, और जो टाइगर है टाइगर रिप्रेजेंट करता है फियर्स फोर्स को, जो एविल होते हैं हमारे अंदर, ह्यूमन सोल के अंदर, कि एक ही इंसान हमें एक ही गॉड ने बनाया है, लेकिन उन्होंने हमें दो त-, हमें दो तरीके की क्वालिटीज़ दी हैं, एक हमारे अंदर जो इनोसेंस है और एक जो बुरी है वो है एविल। तो दोनों क्यों बनाई गई हैं, आखिर एविल को बनाया ही क्यों गया है इंसान के अंदर? ये थी इस poem की समरी और एनालाइज के बारे में देखते हैं कि इसकी राइम क्या है या फिर इसके बारे में एक्स्ट्रा चीज़ें जो भी हैं। तो ये 24 लाइंस की पोइट्री है जिसमें 13 रिटोरिकल क्वेश्चन है, जिसमें के पीछे क्वेश्चन मार्क्स लगाए गए हैं। रिटोरिकल क्वेश्चंस यहाँ पर जो है वो आंसर की उम्मीद नहीं करते हैं, सिर्फ वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं क्योंकि अब तक कोई उसे समझ नहीं पाया है।
इसमें सिक्स क्वाड्रेंट है और सिक्स क्वाड्रेंट मतलब कि एक क्वाड्रेंट जो होता है वो फोर लाइंस का होता है। और ये poem है बहुत ही टाइटली स्ट्रक्चर्ड है, जो ब्लेक की जितनी भी पोइट्रीज लिखी है उन्होंने, उसमें से ये सबसे ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड तरीके से फॉलो करती है। और इसमें डुअलिस्टिक है, मतलब कि अगर ब्राइट की बात हो रही है तो नाइट की बात हो रही है, दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। ब्राइट दिन की बात करता है, लेकिन जो राइट है वो काले की बात करता है। हम इसे देख भी सकते हैं ब्राइट गुडनेस के लिए और जो नाइट है उसे एविल के लिए। आगे बात हुई है गॉड ऑफ लव, जो कि लैम्ब है, लैम्ब को गॉड ऑफ लव बोला जाता है, और जो टाइगर है गॉड ऑफ रैथ, मतलब कि गुस्से के भगवान है, दोनों एक ही हैं। अब जो टाइगर है उसे सिंबॉलिक तरीके से भी यूज़ किया गया है। जो टाइगर है वो एविल को रिप्रेजेंट करता है, जो हमारे अंदर एविल है, जो सोसाइटी में एविल है। और जो टाइगर है वो सिंबॉलिक टाइगर है जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है हमारी ही सोल को। और जिसकी राइम रखी गई है वो ए ए बी बी की रखी गई है, मतलब कि दो राइम कपलेट होंगे जो एक दूसरे को फॉलो कर रहे हैं। और इसकी जो मेन थीम है वो यही बताई गई है, जो एग्जिस्टेंस है एविल का ह्यूमन बीइंग के अंदर। गुड एविल है, गुड का अपोजिट एविल होता है, लैम्प का अपोजिट यहाँ पर टाइगर दिया गया है। और इसके साथ ही ये पोइट्री यहाँ पर ख़त्म होती है और वीडियो भी ख़त्म होती है। I really hope कि आपको पोइट्री समझ में आई होगी और वीडियो पसंद आई होगी। And if you like the video then make sure that you hit the like button and do subscribe my channel. Thank you.